नमस्का दोस्तों मैं प्रदीप शिवास्तों वेलकम तो माई चानल देखिए ये बच्पन से में सुनते आ रहा हूँ कि जो कामपनी जाद तर अच्छे प्रड़क्स बनाती है अच्छे क्वालिटी प्रड़क्स बनाती है और उसको लोग ट्रस्ट वर्दी मानते हैं और अच्छे कंप्पना लृट की उसके बारे में उसके बारे मो काफी सोचा और मुझे लगा मैं टाटा ग्रुप के बारे में बच्पन से सुनता आ रहा हूं और इसके बारे में में इक स्टडी क्यों ना की जाए कि यह जो टॉटर्टर ग्रूप है जो इतनी ट्रस्ट वर्दी है अफी जमानों से है मतलब जनरेशन से है और लोग इस पर वाउच करते हैं यह सोच के मैंने एक स्टड़ी की है थोड़ी डिटेल स्टड़ी है आप जरूर अंतर तक देखेंगा आप इस बात को सच मानते हैं या मित मानते हैं आप यह जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिए चले इसके बारे में स्टड़ी करते हैं यह जरूरी को सब्सक्राइब आप इसके बारे में लिखिए हम सब जानते हैं कि Tata Group एक काफी बड़ा लाज ग्रूप है इन फक्ति यह वर विकर्ष कोंगो ली मेरेट है इंडिया बेर और इस बिल्दे इंडिया इन इन जरूरी जनरेशन गेरेशन इन फोड़ी प्रोड़ी में हैं FMCG हो गया, automobiles हो गया, telecommunication हो गया, technology हो गया, investments हो गया, hotels हो गया, airlines हो गया, इन सारी चीज़ों में Tata Group का presence है और हर जगा जो है उन्होंने अपनी छाब छोड़ी हूई हो और काफी अच्छा परफॉरमेंस तो Tata Group के करीब 19 पब्लिक लिस्टेट कंपनीज हैं और कम Central Stock Exchange और Bombay Stock Exchange दोने जगा लिस्टेट हैं मैं सिर्फ कुछ इन में से जो में stocks करीब study करूँगा करीब 15 और कंपनीज के बारे में study करूँगा और आपको उनके परफॉरमेंस रही है पिछले 5 साल में और अभी कैसा कर रहे हैं उसके बारे में बताऊंगा हो सकता है इससे आप यह sound investment है लेकिन मैं मैं कोई यह यह मेरी personal study है यह मैं कोई financial consultant नहीं हूँ नहीं मुझे कुछ finance के बारे में आता जाबता है मैं तो अपने studies पर बिलीव करता हूं अपने knowledge पर बिलीव करता हूं मैं किसी के hear से पर नहीं जाता किसी के कहने पर कोई कुछ काम नहीं करता हूं तो मैं आपको यह study पेश कर रहा हूं just for our knowledge और accordingly you can take a call right but मेरा overall जो सोचना है वो यह है जो मैं शुरू में ही बताना चाहता हूं क्योंकि क्या पता कई लोग अंत तक ना देखे मेरे को उमीद ऐसी नहीं है बट फिर भी मैं कुछ 0.1% भी लोग रह सकते हैं जो अंत तक ना देखे इसलिए मेरा मेरा तो सीधे सीधे हैं कि इन्वेस्टमेंट करना बहुती बहुती साउंड डिसीशन होगा लेकिन सबसे अच्छा तरीका मेरे लिए यह होगा मेरे जैसे middle class family के लोगों के लिए यह होगा कि हम यह Tata के and then let's see how it goes देखे एक चीज़ वाजने बाली है कि Tata stocks जो है almost सारे stocks अच्छे कर रहे हैं और काफी ऐसी stocks हैं जो होडे काफी जादा रिटरंस गी हैं right there have been best performing stocks in the recent years okay it can be trend it can be timex it can be Tata investment it can be you know any other company for that matter So, most of the companies have been doing very well, and recently we saw even one new IPO of Tata, which was Tata Technology. Though it's not doing well, because it's just recently started, but in the coming years, it's probably going to give big returns. That's my thinking, right? So, somebody will ask me, why are you so trustable, Tata Group? I know a lot about CDCC, we trust Colgate, we trust Lux, we trust Colgate, today we are back of the mind. Colgate, Lux, Sensodyne, V.I.P. Suitcase, these are some brands that are bigger in our minds, and the same Tata Group is Tata Group. And if Tata Group is good, if it's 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 good, I think Tata Group is close to my heart, and I think that every person should think about it and understand it. See, one thing to say is that, before we start, we have many polls conducted in recent years, and in 2013, there was a company in Equity Master, which has been a poll, and everyone has realized that Tata Group is the most trust-worthy, if it's good, if it's good, if it's good, and if it's good, if it's good, we'll get it. So, let's study this and see how it goes. So, the first company is Trent, in retailing business. So, Trent, if we look at the performance in the past 5 years, the current price of Rs.4,050. This is the two days before the price. So, it can be back. In the first year, it was almost 200% of the return, meaning, 197% of the return. And you won't believe that in the past 5 years, if you have kept this stock in 5 years, then it has been 1047% of the performance. So, that is the kind of stock it is, Trent. So, Trent, retail, it's a good stock, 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 it's one of the top most performing stocks of Tata Group. I have seen a graph, but when you study graphs, one-day-wise, one-day-wise graph, you can study a month-wise graph, but if you have a month-wise graph, you can see an upward trend, then obviously, you can think about it, you can think about it, investment. Tata investment corporation is a company, which is Tata, which is very few people know, and this is a NBFC company. The tax is very few people, and you may not see the recommendations on TV or news, but the stock of Tata investment is exemplary performance. This is a very good stock, but it doesn't stay in the summer. Now, the price of Tata is 6952, in the last year it has taken over 500% of the return of the return, and in the last year it has taken over 700% of the return of the return. This is the kind of stock, right? इसके बाद एक बड़ी कंपनी के बारे में आते हैं जिसको काफी लोग पसंद करते हैं इस टॉक को टाटा एलक्सी सॉफ़एर हाववर अभी कुछ समय से कभी डगमगाया हुआ है लेकिन तब भी बहुत ही अच्छा स्टॉक है यह सॉफ़वर में है इसका करेंट प्राइज अभी एक साल में इसने करीब 188 परसंट की रिटर्न दी है और 5 साल में 500 परसंट की रिटर्न दी है कित्ती बढ़िया कंपनी है आप इसके बारे में जरूर स्टड़ी करिए और इसके ग्राफ को स्टड़ी करिए अपना दिमाग लगाईए और एक साल में करीब 24% की रिटर्न दी है पांस साल में करीब 230% की रिटर्न दी है तो अच्छा स्टॉक है इसके बारे में भी आप स्टड़ी कर सकते हैं चौथा इंपॉर्टा पावर पावर एक बहुत बड़ी ऑपर्चुनिटी है इंडिया में रिसेंट्ली और पावर की जितने स्टॉक्स है वो काफी जादा फोकस में रहे हैं तो टाटा पावर जो है अब ही करेंट्ली 436-437 का भाव है एक साल में इसने करीब 121 परसंट की रिटर्न दिये पिछले पांस साल में करीब 500 परसंट की रिटर्न दिये है अगला पांचवा स्टॉक है वो है टाटा कंजूमर आपको सबको पता है टी और कॉफी में स्टार्बक्स जो है वो टाटा Communist की 434 की रिटर्न दिये ए तो तिप करेंगे टार मंटर आटा मोर्स आटा मोर्स आटोòng मूमील में है टार्टा मोर्स सेन्टी स्टार्ट के दिकैंगे तो देंगे तो देर में स्टीप ह्य और करेंट करेंट प्राइजर का एकkennt прाष्य सेथडीय है ये एक साल में इसने करी एक साल में इसने करीब चाड़े बारा परसन की रिटन दिये, पांस साल में करीब सावा 300, 329-330 परसन की रिटन दिये, चलिए दो बड़े फेबस स्टॉक्स के बारे माते हैं, इक का नाम है इंडियन होटेल्स, इंडियन होटेल्स भी टाथा ग्रूप की ही कंपनी है, यह होटेल और रिसोर्टस में है, इनके लोग इतना ज़्यदा इनके होटेल्स वे रिसोर्टस को ट्रस्ट करते हैं कि यह प्रीमेर ली प्राइस्ट है, बहुत एच्छी परपर्टीज हैं, और बहुत एच्छी उनकी सवईस है, तो अभी करेंट भाव इसका 607 रुपए है एक साल में करीब 84% इंक्रीस दिया इसने और पांच साल में करीब 314% का इंक्रीस दिया तो इस दिया नो वी कम तो ने ने फेमस कंपनी विच ताइटन ताइटन जैसे हम सब को पता है कि वाच जुवर्री में है इसका करेंट प्राइस जो है अब थोड़ा सा महंगा हो गया 3619 है वो कि एक साल में इसकी रिटन 40% थी और पांस साल में इसकी 239% की रिटन है तो इसके भी इसको भी स्टडी करिए टाइटन के लिए अभी बहुत अपरचूनिटी है इंडिया में टाइटन एक मतलब इसकी मा है इसका करेंट भाव 163 है पिछले एक साल में इसने करीब 51% की रिटन दी है और करीब पांस साल में इसने 206% की रिटन दी है और स्टील की भी काफी सारी ऑपरचूनिटीज है टाटा स्टील इस गेनिग इस मार्केशेर और प्रभबली इस नेम तो रिकन विट सो नेक्स आते हैं जो काफी अंसुना सा लगेगा आपको यह पुराने जमाने में ज्यादा इसके बारे में सुनते थे वह है नलको जो है टेली कम्मिनिकेशन एक्विपमेंट में है इसका करेंट प्राइस 743 रूपीज है एक साल में इसने करीब 34% का रिटन दिया और पिछले पांस हम सबको पता है कि एर कंडिशनर में है और अभी तो सीजन है उसका और करेंट प्राइस उसका 309 है एक साल में इसने करीब 60% की रिटन दिया पांसाल में करीब 111% की रिटन दिया इस वाट इस वाट इस आगे बढ़ते हैं और आगे बागी कंपनियों के बारे में देखते है इन फैक्ट मैं आपको बता दूँ कि मैं एक डिविदेंट पे काफी सारे वीडियो भी बनाता रहता हूं और एक मैं अभी बिगनर्स के लिए जो बिगनिंग कर रहे हैं स्टॉक मर्केट में और वो एक पैसिव इंकम चाते हैं तो उनके बारे में भी एक छोटा सा बिना किसी महनत के और अप अचे कंपनी स मैं इनवेस्टर के सकते हैं सो चलिया आते हैंा टी च्लियस पे Basilis is a great company the current price is about four thousand one in the last one year it has given a return of about twenty three point five percent and in the last 5 year it is given about a return of hundred percent so that is what is TCS is.. but it is a good company .. I I think you know investing some money here makes some sense यह भी होटेल रिसोर्ट में है इनका करेंट प्राइज अभी 373 से 374 रुपीज है एक साल में इसने करीब 72% की रिटर्न दी और पांच साल में करीब 66% की रिटर्न दी तो पांच साल की रिटर्न जो है अच्छी नहीं बट इस परफॉर्मेंस गईज तो मेरा काम है आपको प काम है इसके के अंची कंपनी आयं आप मेरे लिए तो सबसे अच्छा मेरा अपन इडवाइज है कि मैं कुछ stocks को इसमें से पसंद करूँ और इसमें SIP करूँ इन फैक्ट में करता हूँ तो हर महीने कुछ न कुछ शेर इन में से कुछ stocks के मैं खरिदता रहता हूँ law of averaging के basis पे I'm sure एक long term मुझे corpus built होगा और long term हमें investment होगा और इसका return of investment अच्छा होगा तो मेरी suggestion ये बहुत ही strong suggestion है दो कि मैं financial consultant नहीं हूँ बट मुझे लगता है कि जो लोगों को ज़्यादा stock market की knowledge नहीं है जो लोग beginners हैं ये companies ऐसी हैं इसमें invest करके आप गलती नहीं करेंगे अगर आप SIP करते हैं अगर आप large corpus bulk लगाते तो हो सकता है गलती हो जाए और सबसे बड़ी बात क्या होता है कि आप equity में ही लगाएं और इसको continuously आप study करते रहें इसको observe करते रहें और जब भी आपको कुछ ऐसा लगे जहां पे आपको डर पैदा हो तो आप अपने financial consultant से consult करिए और accordingly you take a decision for yourself So this is not a suggestion, this is not an advice, this is what is my study Okay, you do your own study, take your call But I am sure this study would help you to take a decision that why should people invest in Tata Group companies Look, this study will definitely like you, I have a trust that you will share your friends and colleagues and you will study a little more about this and you will take a wise decision Look, it is a long term game, equity is the best game, some part of your asset allocation has to be in equity That's what I think and accordingly you study about it and take a decision अगर अपको अच्छा लगे तो प्लीस कमेंट करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और अपने दोस्तों को अपने रेलेटिवस को शेर करिए जिससे की वो भी इसका फाइदा हो रह सकते Namaskar